दोस्तों, हमारे लिए दुख की बात है कि रतन टाटा हमें अलविदा कह गए या नहीं इस दुनिया में नहीं रहे। रतन टाटा मेहनत और संकल्प की मिसाल थे। जीवन में सफल कैसे होते हैं कोई रतन टाटा से सीखे। रतन टाटा, भारत के मशहूर उद्योगपति, का मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में निधन हो गया। छियासी वर्षीय रतन टाटा ने टाटा समूह को वैश्विक स्तर पर पहचान दिलाई और अनेक अधिग्रहण किए। उन्होंने टाटा ग्रुप की बागडोर संभाली और टाटा नैनो और इंडिका जैसी कारों का सफल नेतृत्व किया। रतन टाटा ने छियासी वर्ष की आयु में मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांस ली। उन्नीस सौ इक्यानवे में जेआरडी टाटा के बाद रतन टाटा ने टाटा समूह की बागडोर संभाली और इसे वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाया। रतन टाटा के नेतृत्व में टाटा समूह ने कई बड़े अधिग्रहण किए, जिनमें टेटली, कोरस ग्रुप और जगुआर लैंड रोवर शामिल हैं। भारत के मशहूर उद्योगपति रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं रहे। बुधवार देर रात उन्होंने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांस ली। छियासी वर्षीय रतन टाटा ने अपने जीवन काल में सफलता के शिखर को छुआ। देश का हर बड़ा कारोबारी उनके जैसे सफल इंसान बनने की कल्पना करता है। रतन टाटा एक ऐसे व्यक्तित्व थे जिनका कोई दुश्मन शायद ही कभी रहा। यही वजह है कि उनके निधन पर पूरा देश गमगीन है। उद्योग के क्षेत्र में रतन टाटा का नाम बड़े ही सम्मान से लिया जाता है। आज उनके न रहने पर हम उनकी सफलता की कहानी आपके सामने दोहराएंगे। जानते हैं कि आखिर कैसे रतन टाटा ने सफलता का स्वाद कैसे चखा। टाटा समूह की जिम्मेदारी बखूबी निभाए वे मेहनती और ईमानदार व्यक्ति थे। हमारे देश ने एक हीरा को दिया है जिसकी सती कभी भी पूरी नहीं हो सकती। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यह आपके लिए एक सेकंड का काम है, लेकिन इससे हमारी काफ़ी बड़ी मदद होती है। रतन टाटा ने जन्म के 25 साल बाद टाटा ग्रुप ज्वाइन किया। यहाँ से उन्होंने कंपनी के अलग अलग स्तरों पर काम करके अनुभव प्राप्त किया। उनका करियर उद्योग के विभिन्न विभागों में कठिनाइयों से शुरू हुआ, लेकिन उनकी दूरदर्शिता और नेतृत्व ने उन्हें नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उन्नीस सौ इक्यानवे में जेआरडी टाटा के बाद उन्होंने ग्रुप की बागडोर संभाली और टाटा समूह को ग्लोबल लेवल पर कॉम्पिटिटर बनाया। फिर मिली वो पहचान। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई बड़े अधिग्रहण किए, जिनमें साल 2000 में टेटली का अधिग्रहण, जिससे टाटा ग्लोबल बेवरेजेस का निर्माण हुआ।
2007 में कोरस ग्रुप का अधिग्रहण, जिससे जिससे टाटा स्टील दुनिया की सबसे बड़ी स्टील उत्पादक कंपनियों में शामिल हुई। वहीं सबसे खास 2008 में जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण किया, जिससे टाटा मोटर्स को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली। दुनिया भर में अपनी पहचान बनाई टाटा मोटर्स कंपनी ने। उन्नीस सौ छियानवे में टाटा ने समूह की दूरसंचार शाखा टाटा टेलीसर्विसेज की स्थापना की और 2004 में उन्होंने समूह की IT company Tata consultancy services का प्रारंभिक सार्वजनिक निर्याचन का नेतृत्व किया। 2012 में अध्यक्ष पद से हटने के बाद टाटा ने Tata Sons, Tata Industries, Tata Motors, Tata Steel और टाटा केमिकल्स सहित कई टाटा कंपनियों के लिए मानद अध्यक्ष का पद बरकरार रखा। टाटा समूह के विकास और वैश्वीकरण अभियान ने उनके नेतृत्व में गति पकड़ी और नई सहस्राब्दी में उच्च प्रोफाइल टाटा अधिग्रहणों का एक सिलसिला देखने को मिला। उनमें से टेटली 431.3 मिलियन डॉलर में, कोरस 11.3 बिलियन डॉलर में, जैगुआर लैंड रोवर 2.3 बिलियन डॉलर में, Brunner Mond, General Chemical Industrial Products और देवो 102 मिलियन डॉलर में थे। बड़े ग्रुप्स को अपने साथ लिया। रतन टाटा के नेतृत्व में समूह ने भारतीय सीमाओं से आगे अपना दायरा बढ़ाया। 2000 में ब्रिटिश चाय फर्म टेटली को 432 मिलियन डॉलर में और 2007 में एंग्लो डच स्टीलमेकर कोरस को 13 बिलियन डॉलर में अधिग्रहित किया, जो उस समय एक भारतीय कंपनी द्वारा विदेशी फर्म का सबसे बड़ा अधिग्रहण था। टाटा मोटर्स ने 2008 में फोर्ड मोटर कंपनी से British luxury auto brands Jaguar और लैंड रोवर भी 2.3 बिलियन डॉलर में अधिग्रहित कर लिया। मुझे याद है कि मुंबई की भारी बारिश में एक चार लोगों का परिवार मोटरसाइकिल पर था। मुझे पता था कि मुझे इन परिवारों के लिए और अधिक करना होगा जो एक विकल्प की कमी के कारण अपनी जान जोखिम में डाल रहे थे। रतन टाटा, नैनो और इंडिका कार ने भी गाड़ा झंडा। टाटा मोटर्स में रतन टाटा के पसंदीदा प्रोजेक्ट्स में इंडिका, भारत में डिजाइन और निर्मित पहला कार मॉडल, और नैनो, दुनिया की सबसे सस्ती कार के रूप में प्रचारित, शामिल थे। उन्होंने दोनों मॉडलों के लिए शुरुआती रेखाचित्र तैयार किए। जहां इंडिका एक व्यावसायिक सफलता थी, नैनो को प्रारंभिक सुरक्षा मुद्दों और मार्केटिंग की गलतियों के कारण चुनौतियों का सामना करना पड़ा। टाटा ने भारत में कमर्शियल एविएशन का बीड़ा उठाया। उन्होंने 1932 में एक एयरलाइन लॉन्च की थी जिसे बाद में एयर इंडिया का नाम दिया गया।
सरकार ने बाद में इसे अपने अधीन कर लिया था। भारत में सड़क पार करते समय शायद ही कोई टाटा ट्रक, बस या एसयूवी ना देखा हो। रतन टाटा ने भारतीय बाजार की नब्ज को समझने के लिए लोगों की ज़रूरतों और दैनिक जीवन को समझा। उन्होंने टाटा नैनो जैसी पहल का नेतृत्व किया, जो कि किफ़ायत और सामूहिक गतिशीलता के लिए डिज़ाइन की गई दुनिया की सबसे सस्ती कार साबित हुई और टाटा इंडिका को न भूलें, जो एक वास्तविक भारतीय कार बनाने का एक अग्रणी प्रयास था। उनके इस सराहनीय कदम को कभी बोला नहीं जा सकता, वो हमेशा जिंदा थे और जिंदा रहेंगे लोगों के दिलों की धड़कन में। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।